दोस्तों वर्तमान में सीरियल इमली में प्रोफेसर मालिनी चतुरवेदी का करदार निभा रही अबनेतरी मयूरी देशमुख इतने कम समय में ही दर्शकों की पहली पसंद बन गई है जहां सीरियल में आदित्ते के साथ इनकी जोडी ने सीरियल को और जादा रोमान चुक बना दिया है जहां इनके मासूम और सभी के लिए केरफुल बिहेवियर को दर्शक खूब प्यार दे रहे हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि असल लाइफ में इनकी टीवी इंडस्री की कई अभिनेत्री हैं बहुत इस्थ करती हैं मयूरी देशमुख की बेहत जादा इज़त तो देर ना करते हुए जाते हैं कौन सी हैं वो अभनेटरियां नमबर बन करिश्मा तन्ना जी हाँ इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है टीवी इंडस्री की बेहतरीन अदाकारा करिश्मा तन्ना का जो कि अभनेटरी मयूरी देशमुख की बेहत जाद रिस्पेक्ट करती हैं बता दे जब इनोंने सीरियल इमली में मयूरी देशमुख को पहली बार अभने करते रेखा तब ही ये उनकी बेहतरीन अदाकारी की मुरीद बन गई जो इस करिदार को इतनी शिद्दत से परदे पर उतार रही है जिसके जितनी तारीफ की जाए कम है इसलिए इनके शानदार अपने प्रोदेशन की वज़े से ही करिश्मा तन्ना मयूरी देशमुख को अपना आइडल मांती है और इनकी बेहत रिस्पेक्ट करती है क्यों चौँ गए ना भी लेकिन ये सच है कि एश्वेर अश्रमा को आप इन दिनों सीरियल गुम है किसी के प्यार में में पाकी का किरदार निभाते देख रहे हैं वो भी मयूरी देशमुख की बेहत ज़ादा इज़त करती हैं वो भी इसलिए नहीं क्योंकि ये अदाकार के लिए मशूर हैं बलकि इसलिए क्योंकि ये मयूरी देशमुख के केरिंग बिहेवियर से काफी अच्छ से वाकिफ हैं हाला कि दोनों की साथ में तो कोई तस्वीरे नहीं है लेकिन ये कई बार रवार्ड फ्रंक्शन के दौरान एक दूसरे से मिल चुकी है और जब जब पैश्वेरा शर्मा के दिल में मयूरी देशमुख के लिए बहुत रस्पेक्ट है नमब 3 निधिशा बैतरी नदाकारा मयूरी देशमुख की इज़त करने वाली टीवी अक्ट्रोस में से एक नाम वर्टमान में अनुपमा सीरियल में दिखाई दे रही या बिनीतरी निध निधिशा का भी शुमार है और वो इसलिए क्योंकि निधिशा को अनुपमा सीरियल में किंचल का रूल ओफर करने वाली शक्सियत कोई और नहीं बलकि मयूरी देशमुख ही थी बताने एकी समय पर जो मयूरी देशमुख के पास अनुपमा और इमली सीरियल का ओफर आया तब इन्होंने इमली सीरियल का ओफर स्विकारते हुए अनुपमा सीरियल में किंचल के केदार के लिए निधिशा का नाम लेने से पहले एक सिकंड का भी वक्त नहीं लगाया और इनकी इसी डिसीजन की बरौलत निधिशा को उनके करियर का ब्रेक भी मिला जी हाँ चौकिये मत क्यूंकि ये सच है टीवी इंडस्री की साइको माया जनिफर विंगेट भी मयूरी देशमुक की बहुत हिस्जत करती है और इन्हें अपनी बड़ी बहन जैसा सम्मान देती है क्योंकि भले ही इनोंने मयूरी देशमुक के साथ किसी सीरिल में काम ना कि या हो लेकिन जस तरह से मयूरी देशमुक ने अपने हस्बिन को खो देने के बाद खुद को संभाला है और आगे बढ़ने की एक नई मिसाब कायम की है उससे जनिफर विंगेट काफी प्रभावित हुई है और उनकी इसी बात की वज़ह से जनिफर विंगेट आज भी चुरिंदा बनेत्रियां जो करती है मयूरी देशमुक की बेहत जादा इज़द वेल इनकी तरह आप अपनी लाइफ में सबसे जादा रिस्पेक्ट किस शक्स की करते हैं आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथी छोटे परदे से जुड़ी यस मसदार खबर को जाने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें